आख पे लगे हैं बहुत ही सारे कीडे और ये तो ट्राइपोफोबिया वाला कीडा था चुकि सेप तरीके से कट कर रीमू हो सुका है और ये होल वाला ट्राइपोफोबिया है चुकि ये भी सेप तरीके से कट कर रीमू हो सुका है और देखिए चोड़ी चोड़े बैंगोर्स हैं जो की काफी जादा खतरनाक होते हैं और ये भी काफी की पाइटी वाले मैंगोर्स वाले कीडे थे जो कि ये भी सेप तरीके से रीमू हुए और ये गिनरे टाप के लिजड़ी वाले कीडे थे जो कि हमारे चाकु ने सेप तरीके से निकाला और ये ब्लैक वाले कीडे भी देखी सेप तरीके से रीमू हो चुके हैं एक ही बार में और ये बड़ा वाला ट्राइफ वो विया ये भी निकल चुदा है बहुत ही सेप तरीके से और ये भी ट्राइफ वो विया है जो कि ये भी सेप तरीके से रीमू हुआ और ये हमारा बेल चावाला कटर चाल जो कि बहुत ही आसम तरीके से काचा कीडे को और ये हमारा गोल्टन वाला चापू फंगल वाले कीडे को बहुत ही सेप तरीके से रीमू किया और ये बाल वाले कीडे हैं जो कि इसको भी हमारे छोटे वाले चाकू ने निकाला और ये कुछ ब्लैक वाले ट्राइफोफोबिया है थे जो कि ये भी निकल चुके हम लोग अब दवा लगाते थे हैं देखिए साब सीधी बात हम लोग दवा लगा दिये हैं अब आगे हमारा कॉटन मों रूई और ये पूरा टाइमर चलाएगा बहुत ही सेप तरीके से और देखिए टाइमर भी चलने लगा है और टाइमर पूरा का पूरा खातब हो चुका है और आप लोग देख सकते हो लड़की का आख जो कि बहुत ही सीप तरीके से हम लोगों ने डीप क्लीन करकी इसका ट्रीटमें इन्वेशन कर दिया है हेएफा इसाब लोग देख सकते हो पूरी ही फेस पे देखे बहुत ही तगणे वाले खीड़े लग गए हैं जो कि हम वैड्यूम से आख वाले कीड़े को रिमूव कर रहे है हैं बहुत ही सेफ और आवसम तरीके से तो देखिए हम लोगों ने वैक्यूम से बहुत ही सेफ तरीके से काड़ दिया है आख वाले कीड़े को अब देखिए हमारा चाखो बहुत इसे तरीके से आख वाले कीड़े को एक ही बार में काड़की गिरा दिया आगया दूसरा चाखो हमारा कि अका रहए दूसरे करेका रैश्च si दूसरी की वाले कीड़े को इसको कर्जाए है और भी बार मसा आगया चंपि आप आपके पर दकराए और दूसरे के दूसरे कीड़े पर चाखोंहते है और इसको भी दिखिये बहुत ही से और उसम तरीके से फेक दिया है अब आगे वाला चाकू तो इसके नोज वाले वारस को एक ही बार में काटके गिरा दिया अगे आगे वाला पतला वाला चाकू और ये गिनोने टाइब की कीड़े को एक ही बार में काटके पूरा का पूरा गिराया और ये चिक्स पे लगे हुए कीड़े को इसको भी गिराया और ये वाला भी कीड़ा गिरा ये कुछ गिनोने टाइब की कीड़े हैं जो कि गिर चुके हैं बहुत ही सेप और आवसम तरीके से और ये बड़ा वाला पिंपल्स था वो भी रिमूव हुआ और ये दूसरा वाला भी बड़ा वाला पिंपल्स है ये भी रिमूव हो चुका है और ये प्लैक वाले कीड़े हैं चोकि ये भी रिमू हो चुके हैं एक ही बार में और दीखें मारा क्रोम वाला चाकु जालेदार वाले कीड़े को एक ही बार में तरीके से रिमू किया त्रीके से, जहाए ROBन तरीके हैं और यह माउथ वाला कीड़ा था यह भी देद ही रिमू हो चुका है बहत किया तो यह बिला स्ट वाला है तो जैकि बहुती सेप और आसम तरीके से ये भी गायब हो चुका है अब आगे हमारा इस प्रे का दवा तो एज जगह दवाई पढ़ चुकी है और देखिए दूसरे जगे भी हम लोगों ने दवा डाल दिया है बहुत इसे पर आउसम तरीके से पुरा फुल आगया हमारा कॉटन तो टाइमर चलने देते हैं टाइमर चलने के बाद देखते हैं फाइनल डिजट हमारा क्या निकलता है तो फाइनल अब लोग देख सकते हो इस आदमी के देखिए बहुत ही तगड़े कीड़े लगे हैं इसके पूरे ही फेस पे और देखिए आदे फेस पे तो कीड़े आदेई फेज में बहुत ही तकड़े-कीडे लगे हैं और होल वाले भी कीडे हो चुके हैं और आदेई फे पर बहुत तकड़ेवाले कीडे लगे हैं और दिखिया, हमारे चाकू बहुत ही सेप और उसन旅 तरीके से काटकी durum families कीडेया धिया कशुच कीडे को और दिखिए बड़े वाले चाकू ने आदे फेस को बहुती क्लीन कर दिया है ट्रेट्मेंट करके इसका तो ये गिनरे टाइब के फंगल थे ये रिमूव हो चुके हैं अभी ये कुछ आख वाले वायरस है तो देखिए आख वाले वायरस को हम लोगों ने बहुती से तरीके से रिमूव कर दिया है और ये कुछ गिनरे टाइब के कीड़े थे इसको भी रिमूव किये हम लोगों ने बहुती से तरीके से और इसके चेहरे पे हाफ वाले चेहरे पे हो गये हैं वायरस तो हम दिरे दिरे सब को रिमूव करते हुए जाएंगे अब पूरा फिस को क्लीन करेंगे और ये हमारा चाको बहुत ज्यादा धार वाला है जो की काट के गिरा दिया है और ये ब्लैक वाले कीड़े को भी सेब तरीके से काट के हम लोगों ने गिरा दिया है और ये कुछ गिनोने डाइब के मैंगोर्स थें इसको भी हम लोगों ने रिमूव कर दिया है तो ये हमारा गुल्डेन वाला चाको बहुत ही ओसम तरीके से काट के निकलता है और हम लोग दावा डाल देते हैं और दीकी दूसरे जगवी दावा बढ़ चुकी है हमारा कॉटन वूल रूई आ गया है तो टाइमर चलने देते हैं टाइमर चलने के बाद हम लोग देखते हैं इस आज में की पूरी ही फेस पे हो गये हैं बहुत ही तकड़े वाली कीड़े तो देखिए हम चाकू के मादन से बहुत ही परिके से इसका ट्रीटमेंट करेंगे आज तो देखिए हमारा चाकू बहुत ही से परिके से कुछ की उड़े को काटके गिरा दिया है हेंड़ वाला चाकू आया और ये भी कुछ वाइरस को काड़ के गिरा दिया है एक ही बार में तो ये हमारा ब्लैक वाला चाकू बहुत ही से पले से काम करता है वो भी काड़ के गिराया और देखी इस केच वे वादे कीड़े को भी हम लोग ने बहुत ही ओसम तरीके से काटा और ये कुछ काटेदार वाले कीड़े हैं जोकि ये भी रिमोब हो चुके हैं आगे बड़ा वाला चाका मार तो देखी ये बड़ा वाला चाकू बहुत ही से तरीके से काट के गिराया कीड़े को और ये गुमराले वाले कीड़े थे जोकि ये भी गिल चुके हैं और ये हमारा क्रोमो वाला चाकू बहुत ही ओसम तरीके से काट के गिराया पुरे के पुरे कीड़े को और ये खिनाओने टाइप का कीड़ा भी किड़ चुका है एक ही बार में आगे रितीला वाला चाकू और ये रितीला वाला चाकू देखिए इसके फिस पे लगे हुए कीड़े को काट के गिरा दिया और ये हमारा बिल्चा भी बहुत ही ओसम तरीके से काट के गिराया कुछ कीड़े को तो फाइनले गाईस आप लोग देख सकते हो बहुत ही ओसम तरीके से हम लोग ने बहुत सारे कीड़े को गिराया तो देखिए इस प्रेकप बॉटल हम लोग इसके चेहरे पर मात देते हैं तो दूसरे जगे भी दवाई पड़ चुकी है हमारा इस प्रेकप बॉटल चला गया है तो टाइमर चलने देते हैं पर लगे है कीड़े तो आई वाले कीड़े बहुत ही से तरीके से गिर्श चुके हैं हम लोग इसके पूरे ही फेस का ट्रीट्मेंट करेंगे आज पूरा फुल और ये हमारा हैड़ वाला कटर बहुत ही से तरीके से रिमू कर चुका है कुछ कीड़े को और ये भी कुछ गिर्श चुके हैं बहुत ही ओसम लूप तरीके से और ये आख वाला कीडा था जो की ये भी रिमू हो सुका है बहुत ही सेब तरीके से तो हम लोग इसके पूरे ही फेस को बहुत ही सेप क्लीन के साथ हम लोग ट्रीटमेंट करेंगे आज और यह कुछ घिनोरेटाप की कीड़ी से जो कर यह भी रिमोड हो सुगे हैं हैड वाला चाकू बहुत ही बुरे वाले कीड़े को एक ही बार में काटके निकाज सुगा है आगे और तीला वाला चाकू अमारा जो की इस ट्राइप और पोविया वाले कीड़े को एक ही बार में काटके रिमोड कर सुगा है पूरा का पूरा तो हमारा ग्रीड वाला चाकू के नरे टाइब की कीड़े को एकी बार पर काटके निकाला अभी ये ट्राइफोफोबिया वाले कीड़ा था जो कि ये भी रिमूव हुआ बहुती आसम तरीके से आगे हमारा क्रोम वाला साकू और देखिए इस गिनावने वाले टाइप कीड़े को एकी बार में रिमूव कर सुका है और देखिए फिस पर लगे हुए कीड़े को हम लोग ने बहुत ही सेप और डीप लिन के साथ निकाला आगे हमारा दवा लगा देते हैं तो देखिए दवाई की ट्यूप लग चुकी है और यह हमारा दवा भी चला गया अब हम कॉटन वूल रूई आगे हमारा तो टाइम चले देते हैं टाइम चली के बाद देखते हैं फाइल रिजल्ट हमारा क्या निकलता है इसको हम लोग त्रीटमेंट कर दिया है कि नहीं तो देखते हैं जैसा आप लोग देख सकते हो इस आदमी के पूरे ही हेड पे और पूरे ही माउथ पे बहुत ही तग्ड़े वाले कीड़े लगे हैं तो देखिए हमारे चाहओ बहुत ही सेफ तरीके से ट्राइफोप हो या वाले कीड़े को निकाल चुका है एक ही बार में और ये कुछ गिनवने टाइप कीड़े को एक ही बार में फिनिस करके निकाला आगे आदे तीलवला चाहओ मारा और देखिए बहुत ही ओसम तरीके से इसको भी काटके निकाल दिया पूरा का पूरा और ये गिनवने टाइप के माउथ को भी निकाला और ये आँख वाला कीड़ा भी बहुत ही सेप और उसम तरीके से निकाल चुका है और इसके हेड पे लगे हुए कीड़े को बहुत ही सेप तरीके से निकाला और ये बड़े बड़े कीड़े थे जो कि ये भी रिमू हो चुके हैं तो देखें बहुत सारे कीड़े को अब लोगे निकाल दिया है अब ये गिनोरे टाइप कीड़ा है और ये गिनोरे टाइप कीड़ा भी बहुत ही सेप तरीके से कट के निकल चुका है पूरा का पूरा कोड़ी की ट्राइप भूविया वादे कीड़े थे जो कि ये पी रिमूव हुए और ये बिलेज्ट जी वादे के रहे टाइप कीड़े थे आगे हैंडवाले चापू और ये चोटे-चोटे मैं गोड्स को रिमूव किया एक ही बार में आगे हमारा दवा तो देखें दवाई बहुत ही सेफ तरीके से लप चुकी है और आगे हमारा कॉटन बुल्डूरी तो टाइमर आप लोग चला देते हैं तो टाइमर चल रहा है टाइमर चलने के बार दे देख सकते हो इस लड़की के पूरे ही फेस पे देखी बहुत ही ज्यादा कीड़ी लग चुके हैं चुक्ति के मादम से इसको कूरइंगे और देखें किड़े को सेफ तरीके से रिमूव किया हमारे चिमटी ने और दखें हैं लाश्ट वाले कीडों कीड मुञा और इसको बार में गाटके और यह ट्राइफ अपोबिया वाले कीडियो को भी सिप तरीकिस से रिमू किया आगे हमारा हैंड वाला चाकू कि यह प्राइफ पोफिया वाले कीडियो को भी देखियो करती है एक ही बार में आगे हैं चाकू हमारा और यह गिनाउने वाले ट्यूल की केडियों को इक ही बार में प्रीमू घर सोगा है पूरा कपूरा और ये आई वाले कीड़े को भी सेप तरीके से रिमूग कर चुका है आगे हमारा क्रोम ओला चाकू और देखिए ये गिनोने टाइप की कीड़े को भी रिमूग कर दिया है एक ही बार में और ये भी कुछ कीड़े थे जो कि ये भी हो चुके हैं बहुत ही उसम तरी थे पतल वाला चाकू हमारा आया और देखिए मैंगोट्स वाले कीड़े को भी रिमूग कर चुका है पतल वाला चाकू हमारा अगे पतल वाला कटल और ये फंगल वाले कीड़े थे इसको भी देखिए बहुत ही सेफ तरीके से रिमूग किया और ये भी कुछ गिनुटाइब की कीड़े थे जो कि हम लोग ने रिमूग किया बहुत ही सेफ तरीके से और ये भी किनुटाइब की कीड़े थे ये भी रिमूग हो चुका है अभी लास्ट वाला कीड़ा बचा हुगा है और ये लास्ट वाला कीड़ा भी बहुत ही सेफ तरीके से कटके निकल चुका है और हम लोग दवा लगा देते हैं और देखिए दवा लग चुकी है बहुत ही ओसम तरीके से और ये हमारा दवा भी गया हमारा कार्टन वूल आ गया रोई बहुत ही सेप तरीके से और यह दिखे टाइमर चलने भी लगा है बहुत ही ओसम तरीके से तो दिखे टाइमर चल रहा है और फारली गाइस देख सकते हो गाइस जैसा अब लोग देख सकते हो इस लड़की के पूरी ही फेस पे बहुत ही तगड़े वाले कीड़े लग चुके हैं तो देखे हम चिम्टी के माध्यम से धीरे धीरे रेड़ वाले कीड़े को रिमू करेंगे बहुत ही सेप तरीके से और इसका ट्रिट्मेट करेंगे हम आज तो देखिए हमारा कीड़ा पकड़ा गया और देखिए बहुत ही सेफ तरीके से हम लोगों ने चिम्टी रप्राजम से फेक दिया आप आगे हमारा चाकू और देखिए होल वाले कीड़े को बहुत ही सेफ तरीके से काटा और ये दूसरा वाला भी होल वाला कीड़ा कटके डिकल चुका है बहुत ही आसम तरीके से आगे पतल वाला चाफू और देखी इसके माउथ को ये वाली कीड़े को निकाला आग वाला भी कीड़ा कटके डिकल चुका है एक ही बार में आगे हमारा दूसर वाला चाफू और ये ब्लैक वाले कीड़े को एक ही बार में कटके डिकल के फेक दिया है फेस्ट पर लगे हुए फंगल को भी काटके निकाले हम लोग रिमू कर दिये हैं पूरा का पूरा और ये होल वाले कीड़े हैं जोकी ये भी निकल चुके हैं पौसम तरीके से और ये कुछ कीड़े थे जोकी गिनोने टाप की थे वो भी निकल चुके हैं और देखिए केचुवे वाले कीड़े भी निकल गए हैं एक ही बार में और ये कुछ किनोने टाप की कीड़े थे जोकी ये भी सेब तरीके से निकल चुके हैं एक ही बार में और ये देखिए होल वाले कीड़े थे जोकी राउंड में थे वो भी निकल चुके हैं अब ये मार बेच्चा वाला चाकु जोकी गिनोने टाप की कीड़े को ये खिबार में काटकी निकल दिया है और ये सिंग वाला कीड़ा भी रिमूव हुआ और ये दूसरा वाला भी सिंग वाला कीड़ा रिमूव हो चुका है आगे हमारा पत्लों लचाकू तो देखिए फूल फेस को हम लोग ने बहुत इसे प्रिकेस से ट्रिट्मेंट किया सब्सक्राइक लगा और ये हमारा हम आगे कटन बूल रोई तो हम लोग टाइमर चला देते हैं तो चल रहा है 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 तो फाइनली गईस